bollywood में भले ही नई जनरेशन अपनी फिल्मों के जरिए अपनी धाक जमा रही है, लेकिन आज भी bollywood को रूल करते हैं तीन खान, यानी salman khan, shahrukh khan और आमिर खान। इन्हीं तीनों खान ने नाइन्टीज़ से लेकर दो हज़ार के बीच में अपने स्टारडम से पब्लिक को एंटरटेन किया है और बॉक्स ऑफिस पर करोड़ों की बारिश करवाई है। हालांकि इस बीच में काफी हद तक उतार चढ़ाव भी आते हैं। कई बार shaharukh khan का करियर फ्लॉप होता है, कई बार salman khan आउटडेटेड हो जाते हैं और कई बार आमिर खान लंबा गैप ले लेते हैं। लेकिन जब भी कमबैक करते हैं बहुत तगड़ी करते हैं। फिर चाहे वो salman khan की कमबैक वांटेड से हो, shaharukh khan की कमबैक पठान से हो, या फिर आमिर खान के कमबैक की बात हो जो कि धूम फ्रेंचाइजी के तौर पर डिस्कशन लेवल पर यशराज के साथ चल रही है। अब सवाल ये है कि यशराज पहले धूम फ्रेंचाइजी को आगे बढ़ाएगा या फिर अपने स्पाई यूनिवर्स पर फोकस करेगा। बहरहाल वो डिबेट की बात अलग है, लेकिन एक बात तय है कि तीनों खान का जलवा कभी कम हुआ नहीं है, न ही आने वाले वक्त में होगा। और एक तरह से राइज ऑफ खान हमेशा कंटिन्यू पैरेलल यूनिवर्स में बना रहेगा। एक्चुअली इसी रेफरेंस में विकी कौशल ने एक बहुत अच्छी बात कही इंटरव्यू में और कहा है कि हो सकता है उनकी आने वाली movie सैम बहादुर दो बड़ी फिल्मों से क्लैश करे। एक shaharukh khan की movie डंकी, दूसरी movie आती है एनिमल रणबीर कपूर की। लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि हम बड़े स्टार्स नहीं हैं, हम बहुत छोटे मोटे स्टार हैं। असली स्टार तो shaharukh khan, salman khan, आमिर खान हैं और हम उनके सामने एक तरह से फास्ट फूड जैसे हैं जो कभी कभी आते हैं, कभी कभी चले जाते हैं। उनके अकॉर्डिंग जब तक मीडिया में हम रहते हैं तभी तक पॉपुलर रहते हैं, लेकिन जो salman khan, आमिर खान, shaharukh khan जैसे बड़े स्टार्स हैं उनको मीडिया की जरूरत नहीं है। इसलिए shaharukh khan पठान के बाद से मीडिया के सामने अपनी movie को प्रमोट नहीं कर रहे हैं, फिर भी उनकी जवान का बहुत अच्छा बज़ है। यही हाल salman khan का है। salman khan मीडिया में रहें चाहे ना रहें, उनके स्टारडम में कोई कमी नहीं आती और आमिर खान की फिल्मों का तो चार चार साल से वेट होता है। यानी बड़े बड़े यंगस्टर एक्टर भी मानते हैं कि तीनों खान का कोई मुकाबला नहीं है। फिर भले रणबीर कपूर आ जाएं, रणवीर सिंह आ जाएं या फिर विकी कौशल आ जाएं, लेकिन जब बात आती है हजार करोड़ के कलेक्शन की या फिर पैन इंडिया मास अपील की, तब ये तीनों खान सबसे आगे आते हैं। खान के बाद फिर कुमार भी आते हैं, देवगन भी आते हैं, कपूर भी आते हैं, लेकिन तीनों खान को रिप्लेस करने वाला अभी तक कोई बड़ा स्टार आया नहीं है। shaharukh khan के बारे में कहा गया था उनका सितारा खत्म हो चुका, लेकिन पठान के बाद उनका जो लाइनअप है, फिर चाहे वो जवान हो या डंकी, बहुत सुपर है। salman khan भी tiger three से धमाका करने वाले हैं और आमिर खान की दो बड़ी फिल्मों की डिस्कशन चल रही है, एक है धूम थ्री और दूसरी उनकी कैंपियन हो। हो सकता है सलमान शाहरुख की तरह ये दोनों फिल्में आमिर खान को भी तुरुप का इक्का बना दें और एक बार फिर से bollywood को राइज ऑफ खान वाला दौर देखने को मिले। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। अगर हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।